हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब। तो आ चुकी हूँ मैं Sidnaaz का एक बहुत ही प्यार भरा मोमेंट लेकर, जिसमें Shehnaaz होती है नाराज़ और Sidharth मनाता है उसको। तो इससे पहले वाले पार्ट में वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ जिसमें Shehnaaz क्यों नाराज़ थी Sidharth से। अगर आपने नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूँगी, आप ज़रूर देख लेना और आपको समझ में आएगा कि किस तरह से नाराज़ हुई थी Shehnaaz और फिर कैसे मनाया Sidharth ने। लेकिन उससे पहले गाइज़ आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें, क्योंकि Sidnaaz moment और Sidnaaz से रिलेटेड सारी लेटेस्ट अपडेट मेरे चैनल से आप तक पहुंचती रहती है। जी हाँ गाइस, Sidharth से हर्ट है Shehnaaz और रात हो जाती है, सो जाते हैं दोनों और मॉर्निंग में आप देख रहे हैं कि उठ चुका है Sidharth और देख रहा है कि सना कहाँ है, बेड पर नहीं है तो फिर कहाँ है। लेकिन जब देखता है आंखें खोलकर तो फिर सना सामने ही खड़ी होती है और नाराज़ होती है Shehnaaz और उसकी आंखें बता रही होती हैं कि हाँ मैं अभी नाराज़ हूँ तुझसे, हर्ट हूँ तुझसे। और बस, और उस समय मॉर्निंग टाइम होता है तो सब लोग चाय या कॉफ़ी वगैरह पी रहे होते हैं, तो Shehnaaz भी अपना कॉफ़ी का या चाय का मग लेकर बाहर गार्डन एरिया में बैठ जाती है और Sidharth को होता है कि हाँ यार Shehnaaz हर्ट है, अब इसको मनाना तो है ही ना। तो Sidharth आता है Shehnaaz के पास और Sidharth भी बहुत मनाता है Shehnaaz को। मतलब ये चीज़ें शायद दिखाई नहीं गई हैं इतनी टीवी पर, लेकिन Shehnaaz को बहुत मनाता है Sidharth. जब भी Shehnaaz हर्ट होती है तो उसे Sidharth ने बहुत ज़्यादा प्यार से मनाया है। बस ये है कि Shehnaaz का रूठने और मानने का तरीका Sidharth के रूठने और मानने के तरीके से बहुत ज़्यादा अलग है। तो Sidharth को देख रहे हैं आप, आ जाता है Shehnaaz के पास और हक से कप ले लेता है Shehnaaz के हाथ से और टेबल रखी है पास में उस पर रख देता है। और मतलब इन दोनों में बातें कुछ भी नहीं हो रही होती है गाइस, बस जो भी होता है एक्शन होता है। Shehnaaz रूठ कर बैठी है और Sidharth उसके पास आ जाता है, उसके पीछे पीछे आ जाता है, गार्डन एरिया में कप लेकर रखता है और बस एक हग कर लेता है उसको। और Shehnaaz हमारी पिघल जाती है गाइस। क्या चाहिए था Shehnaaz को, एक हग ही तो चाहिए था मानने के लिए। तो जिस तरह से जल्दी से वो हर्ट हो जाती थी, रूठ जाती थी, उतनी ही जल्दी से वो मान भी जाया करती थी। अगर उस एक वीक को छोड़ दिया जाए जब इनका बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त झगड़ा हुआ था और एक वीक तक मनाना पड़ा था Sidharth को, अगर उसको छोड़ दिया जाए तो Shehnaaz छोटी-छोटी सी चीज़ों में ही खुश हो जाया करती थी। अब जैसे देखो हर्ट थी, रात भर से बुरा मानी हुई थी, Sidharth जानता था इस बात को, लेकिन एक हग से गाइस पिघल गई हमारी Shehnaaz. और Sidharth ने भी बहुत ज़्यादा टाइटली और बहुत ज़्यादा प्यार से Shehnaaz को अपनी भावों में भर रखा है और यकीन दिला रहा है कि हाँ, खुद को भी यकीन दिला रहा है कि ये मेरी है, ये मेरी ही Shehnaaz है जिसे मैं रूठा हुआ नहीं देख सकता, जिस पर मेरा पूरा पूरा हक है। और Shehnaaz भी बिल्कुल पिघलती हुई सी नज़र आ रही है Sidharth की बाहों में, बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हों। अब आप देख सकते हैं कि Shehnaaz के चेहरे पर कि, कि, किस तरह की हंसी है ना, एक बच्चों वाली क्यूट सी मुस्कान है Shehnaaz के फेस पर। जो आप देख रहे हैं कि कितने ज़्यादा एकदम बच्चों वाली मुस्कुराहट ना, एकदम क्यूट वाली बबली बबली सी, गोलू मोलू सी। और Shehnaaz का ब्लश देख रहे हैं आप, उसके गोरे गाल एकदम लाल हो चुके हैं, ब्लश देख रहे हैं शर्म के मारे लाल हो चुके हैं और ब्लश देख रहे हैं, मतलब जो चाहिए था उसे वो मिल गया। गाइस Sidharth को बहुत ज़्यादा टाइम लगता था मानने में, Shehnaaz बहुत ज़्यादा मनाती थी, बहुत ज़्यादा टीवी पर ये चीज़ दिखाई भी गई है कि Shehnaaz बहुत ज़्यादा मनाती है Sidharth को और Sidharth मान ही नहीं रहा। क्योंकि गाइस होता यही था कि जब Sidharth नाराज़ होता था Shehnaaz से तो Shehnaaz उसको चिढ़ाने के लिए और भी वही हरकतें करती थी जिससे Sidharth को और ज़्यादा गुस्सा आ जाता था। अपोजिट टीम के साथ बैठ जाती थी, उनको सपोर्ट करती थी गेम में, मतलब अपना फ्रस्ट्रेशन ऐसे निकालती थी। तो एक तो पहले ही Sidharth नाराज़ होता था, उसकी लड़ाई हो रखी होती थी, ऊपर से Shehnaaz की इस तरह की चीज़ें हो जाती थी, वो अपोजिट टीम के साथ बैठ जाती थी, जिससे Sidharth और ज़्यादा नाराज़ हो जाता था। तो फिर Shehnaaz को Sidharth को मनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता था और Sidharth को होता था कि अभी मैं मान जाऊँगा तो फिर से ये ऐसी ही हरकतें करेगी, मैं फिर रूठूँगा, तो मतलब ये चीज़ इस तरह से बढ़ती थी। लेकिन Shehnaaz अगर हर्ट है और अगर Sidharth को पता है कि वो किस बात पर हर्ट है तो वो उसको उस बात के लिए मना लेता था और उसको हर्ट गेम जो चलता था इन दोनों का उसको सॉल्व कर लेता था। कई बार तो ऐसा होता था कि Sidharth को भी नहीं पता होता था कि Shehnaaz किस बात पे हर्ट है, तब थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती थी, लेकिन वो बस एक हग से Shehnaaz को मना लेता था। अब देख रहे हैं आप कितनी ज़्यादा खुश है Shehnaaz, उसे लग रहा है कि चलो सुबह सुबह ही आ, मना लिया Sidharth ने मुझे, नहीं तो पूरा दिन ख़राब जाता। आखिर Sidharth ने अपनी सना को मना ही लिया। कितनी ज़्यादा खुश है Shehnaaz, और हम भी ये देखकर बहुत ज़्यादा खुश हुए थे ना, हम सारे सिडनाजियंस के लिए ये बहुत ही प्यारा मोमेंट होता था, है ना गाइस। तो आपको ये मोमेंट कैसा लगा मेरे साथ ज़रूर शेयर करना, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना। और गाइस आप सब मेरी फैमिली हो तो अपना ध्यान रखना और मुझे भी सपोर्ट करना। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, इससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचेगी जल्द से जल्द। Thanks for watching guys, stay tuned.